दोस्तों, आपको आईफोन में एक ऑप्शन मिलता है अटेंशन अवेयर फीचर्स का, तो वो क्या होता है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। कहाँ पर होता है चलिए हम आपको दिखाते हैं। जब आप जाते हैं अपने आईफोन की सेटिंग्स में, करते हैं नीचे की ओर स्क्रॉल और क्लिक करते हैं एक्सेसिबिलिटी पर, और यहाँ पर क्लिक करते हैं फेस आईडी एंड अटेंशन पे, तो आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलता है। यहीं पर आपको एक ऑप्शन दिखा देता है अटेंशन अवेयर फीचर्स का। तो ये क्या होता है, देखिए अगर आप इसको यहाँ पर ऑन कर देंगे तो होगा क्या, आईफोन में कई सारे चीज़ें हैं जो आपके अटेंशन को डिटेक्ट करके काम करती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप अपना फ़ोन चला रहे होंगे, ठीक है, तो आपका डिस्प्ले जो है वो डिम नहीं होगा। अगर आईफोन रिकॉग्नाइज कर रहा है आपका अटेंशन कि आप फ़ोन पर देख रहे हैं, कुछ चला रहे हैं, तो डिम नहीं होगा। ओके, बट अगर आप इसको यहाँ पर बंद कर देंगे इस टाइप से, ठीक है, यहाँ पे पासवर्ड डालना पड़ेगा, ये बंद हो जाएगा। तो होगा क्या, आप अगर डिस्प्ले टच नहीं कर रहे हैं, भले ही आप फ़ोन पर देख रहे हैं, कुछ रीड कर रहे हो, जो पर्टिकुलर टाइमिंग सेट होगी स्क्रीन टाइम आउट की, वो जैसे ही खत्म होगी तुरंत ही आपका डिस्प्ले जो है वो डिम हो जाएगा और लॉक हो जाएगा। बट अगर ये ऑन होगा तो डिम नहीं होगा। ओके, इसके साथ ही जैसे आप अपना फ़ोन चला रहे हैं, कोई कॉल आई तो वॉल्यूम अपने आप जो है स्लो हो जाता है, ठीक है, लोअर हो जाता है। तो आ, ये इसी के कारण हो पा रहा है क्योंकि ये यहाँ पर ऑन है, वो आपका अटेंशन मतलब डिटेक्ट कर लेता है, ठीक है, कि आप फ़ोन पर देख रहे हैं, तो वो वॉल्यूम स्लो कर देता है। तो यही ये होता है। अगर आप इसको यहाँ पर बंद कर देंगे तो ये काम नहीं करेंगे फीचर्स, ठीक है। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।